नमस्कार, TV9 Bharatvarsh पर आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं प्रतिमा मिश्रा। इस बुलेटिन में मेरे साथ मौजूद है निधि वासंदानी भी। मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल का आज पहला बजट पेश किया गया। इस बार बजट में महिलाओं, किसानों, युवाओं और गरीबों पर फोकस रहा सरकार का। लेकिन बजट के जरिए सरकार ने गठबंधन के सहयोगी दलों को भी खुश करने की कोशिश की। बिहार और आंध्र प्रदेश के विकास के लिए सरकार ने आर्थिक पैकेज दिया। आर्थिक पैकेज से जहां जेडीयू और टीडीपी गदगद है, तो वह विरोधी दल इसको लेकर कई तरह के सवाल उठा रहा है।
जी हाँ, और बजट को लेकर देश भर से रिपोर्टर भी लोगों के साथ हमारे साथ जुड़ेंगे, जानेंगे कि देश का जो ये बजट आया है उस पर जनता क्या सोच रही है, क्योंकि फायदा उन्हीं को पहुंचना है। लेकिन पहले बात इनकम टैक्स में किए गए बदलाव की, जो कि सबसे बड़ा बदलाव बताया जा रहा है। अब सीधे चलते हैं गौरव अग्रवाल के पास। उनके पास मनी 9 के संपादक अंशुमन तिवारी हैं, जो आपको टैक्स में जो बदलाव हुआ है आसान भाषा में समझाएंगे। Gaurav, over to you.
बिल्कुल निधि, तो देखिए हमारे साथ यहाँ पर अंशुमन तिवारी जी हैं, मनी 9 के एडिटर हैं और अर्थनीति को बहुत अच्छे से समझते हैं, राजनीति को बहुत अच्छे से समझते हैं। सबसे पहले तो बजट पर क्या रहा सर कमेंट आपका, और ये बताइए आप सरल भाषा में कैसा रहा बजट, क्या है?
टैक्स इस बजट का सबसे बड़ा उत्सुकता का पहलू था। हालांकि हम ये मानते हैं कि भारत में केवल 2-2.5 करोड़ लोग टैक्स पेयर हैं, उन्हीं को मिडिल क्लास मान लिया जाता है, मिडिल क्लास उससे काफ़ी बड़ा है, लेकिन फिर भी टैक्स इसकी सुर्खी भी थी, हेडलाइन भी थी।
हाँ जी,
और दरअसल बजट पीछे से लोगों ने पढ़ना शुरू किया।
हाँ
बजट का जो पहला पार्ट था उस पर हमने बाजार में भी कोई मूवमेंट नहीं देखा, कोई बदलाव नहीं देखा, लेकिन दूसरा पार्ट आया तो सक्रियता दिखाई दी।
ठीक है,
बजट की फिलॉसफी को समझना जरूरी है इनकम टैक्स को लेकर खासतौर पर। सबसे पहली चीज है कि जो सैलरीड हैं उनके लिए सरकार नई रिजीम में और सुविधाएं बढ़ाने जा रही है और उन्हें यह कहना चाह रही है कि आप पुरानी रिजीम छोड़ें, बचतों में के बदले टैक्स की रियायतों का पूरा छोड़ दें, आप बाहर निकल आएं और सेविंग्स की व्यवस्था खुद करें, हम नई टैक्स रिजीम में आपको रियायत देंगे।
ठीक। ओल्ड टैक्स रिजीम से सरकार ध्यान हटाना चाह रही है। हाँ,
तो दो चीजें आई नई टैक्स रिजीम में, एक तो आया एसडी और दूसरा आए स्लैब में मामूली चेंजेस, स्लैब स्टैंडर्ड डिडक्शन और स्लैब में मामूली चेंजेस।
एसडी मतलब स्टैंडर्ड डिडक्शन। हाँ ठीक है,
स्लैब में मामूली चेंजेस आए, स्लैब आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं।
हाँ
स्लैब में मामूली चेंजेस आए कि 3 से 6 लाख वाले स्लैब को 3 से 7 लाख रुपए कर दिया गया।
बिल्कुल
सबसे ऊपर वाला जो दर था उसमें कोई बड़ा बदलाव नहीं हुआ, तो ये छोटा सा बदलाव था।
ठीक है,
इस बदलाव के सहारे लोगों को 10 से 14,000 16,000 तक की बचत हो सकती है। बहुत मामूली बचत है साल भर के लिए दृष्टि से। लेकिन यहाँ जो बात हम बजट की शुरुआत में कह रहे थे ना गौरव, कि सरकार किसी भी तरह से पुरानी टैक्स रिजीम को कोई प्रोत्साहन नहीं देगी, वो स्पष्ट रूप से दिखाई दिया।
वो दिखा, वो नहीं है, ठीक है,
दूसरी चीज है कि इस बात की भी संभावना बनती दिख रही है कि आने वाले बजट में जब नए इनकम टैक्स की समीक्षा होगी, जो हमने बताया था कि नया इनकम टैक्स कानून आने की बात है, वित्त मंत्री ने उसकी घोषणा कर दी है, उसके बाद पुरानी टैक्स स्कीम का सनसेट क्लॉज भी आ जाएगा और उसे खत्म करने की एक तारीख भी आ जाएगी पुरानी रिजीम की, और नई रिजीम ही प्रमुख रूप से रिजीम रहेगी।
ठीक है,
अब असर क्या होंगे?
ठीक।
असर यह है कि अगर आप बचत करता है तो आपके लिए बजट में बहुत कुछ नहीं है, क्योंकि आपकी
सर यहां पे लिख के बताइए, अगर बचत करता है तो मतलब
अगर आप बचत करता है तो हाउसिंग पर कोई इन्वेस्टमेंट, कोई फायदा नहीं है।
नील सर, इसका नील,
हाँ, नील, नील है, 80C नील है।
हाँ, नील,
इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड 80C में जो भी चीजें आती हैं सब, चाहे उसमें इन्वेस्टमेंट हो, बच्चों की फीस हो, फीस मान लीजिए, ट्यूशन फीस मान लीजिए, आप इंश्योरेंस मान लीजिए, उन सारी चीज़ों को मान लीजिए, किसी पर इनमें कोई रियायत नहीं है।
ट्यूशन फीस, हाँ, कोई रियायत नहीं,
आपको अपनी बचत की व्यवस्था खुद करनी है, सिर्फ नई टैक्स रिजीम में है।
ठीक है,
तो बाय डिफॉल्ट अब लोग ये चाहेंगे कि नई टैक्स रिजीम की तरफ जाएं।
जाए,
ये इनकम टैक्स का एक किस्सा था, पहला किस्सा।
ठीक है।
अब हम इसके पीछे जाते हैं। इसमें और भी कई सारी महत्वपूर्ण छुपी हुई चीजें हैं जो टैक्स के प्रोविजन में आती, जैसे LTCG, long term capital gains tax.
जैसे
इसे समझना जरूरी तकनीकी है, लेकिन बहुत सारे लोगों का पर इसका असर पड़ता है।
हाँ,
LTCG लगता है हम जो भी एसेट्स खरीदते हैं,
उसमें सर पहले था कि अलग अलग एसेट क्लास पे अलग अलग है, अब इसको क्या बिल्कुल एक कर दिया है?
हाँ स्टॉक्स हैं, गोल्ड है, प्रॉपर्टी है, यहाँ बड़े उल्लेखनीय बदलाव हुए हैं और इसका हमें शेयर बाजार पर असर दिखाई दिया।
हाँ हाँ, ठीक है,
पहली चीज तो है कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेंस को की दो अलग अलग समय सीमा तय कर दी गई, 12 महीने और 24 महीने। पहले 36 महीने तक होती थी, सोने के मामले में 36 महीने होती थी LTCG की।
ठीक है,
तो जो होल्डिंग टाइम था
वो 12 से 24 महीने कर दिया,
वो आप 12 महीने की एक कैटेगरी और 24 महीने की दूसरी कैटेगरी।
12 महीने शॉर्ट टर्म, 24 महीने लॉन्ग टर्म,
नहीं, शॉर्ट टर्म नहीं, लॉन्ग टर्म में दो कैटेगरीज हैं, 12 महीने और 24 महीने की दो कैटेगरीज कर दी गई।
ओके,
दूसरी चीज ये कर दी गई कि गोल्ड, दूसरी चीज सरकार बजट में LTCG के दर को 20% से घटा के 12.5% कर दिया गया।
12.5, ठीक है, हाँ,
अब देखने में बहुत अच्छा लगता है क्योंकि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेंस के ऊपर दर को कम किया गया, लेकिन कुछ गोल्ड के ऊपर, लेकिन ओवरऑल 10% से 12% बढ़ा दिया गया, बाकी चीजों पर 10 से 12.5% कर दिया गया।
बाकी चीजें, हाँ,
ये सोने पर 20% से 12.5% किया गया, पर बाकी 10 से 12.5% बढ़ा दिया गया। अब ये फैसला बाजार को पसंद नहीं,
शेयर मार्केट में आप इन्वेस्ट करेंगे तो आपको long term capital gain 10 से 12.5 देना पड़ेगा, ठीक है।
long term capital gain से 12.5 देना पड़ेगा। अब इसके इन सब के साथ एक पेंच है, ये बाजार को पसंद नहीं है।
एक चीज और सर आप बताइए, प्रॉपर्टी पे जो long term capital gain tax पे, ठीक है,
property में आते हैं, पहले स्टॉक्स पे समझ लें। यहां 10 से 12.5% है, लेकिन अगर आप म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर हैं और एक साल में 1 लाख रुपए तक का कैपिटल गेन करते हैं तो उसकी सीमा बढ़ाकर 1,25,000 कर दी गई है।
ठीक है, 1,25,000 तक आपको कोई टैक्स नहीं
यानी हाँ, आप 1,25,000 तक का अगर कैपिटल आपको फायदा होता, मुनाफा मिलता है सेल्स से, तो उसका उसके फायदे पर आपको टैक्स नहीं लगेगा। अब आप इसे कैसे देखेंगे?
देना,
इसे देखेंगे कि आपका टैक्स बढ़ गया या बचत हो गई।
हाँ,
तो जो छोटे निवेशक थे उनके लिए ये मिला जुला सा हिसाब किताब है।
मतलब सरकार ने उधर लिया तो इधर दिया,
अब दूसरा हिस्सा आता है दो और एसेट क्लास का, जिस पे हम आते हैं, दूसरे हिस्से पे आते हैं, जो है गोल्ड और प्रॉपर्टी।
हाँ, ठीक है,
यहां सबसे ज्यादा उठापटक हुई।
हाँ,
गोल्ड पर LTCG के दर 20% से घटा के 12.5% कर दी गई, लेकिन इंडेक्सेशन का बेनिफिट बना के रखा गया।
हाँ,
इंडेक्सेशन के बेनिफिट का मतलब होता है गौरव, महंगाई के आधार पर जो कीमत बढ़ती है उस मुनाफे के आधार, और जब कीमत बेचा उसके जो उस बीच में जो कीमत बढ़ी है उस पर जो गेन हुआ वो कैपिटल गेन्स के कैलकुलेशन में इस्तेमाल किया जाता है, वो कॉस्ट मानी जाती है, वो आपका फायदा माना जाता है, तो फायदा होता है।
जब आपने खरीदा और जब आपने बेचा उस बीच का इंडेक्सेशन मिलेगा और वो आपकी कॉस्ट मान ली जाएगी। हाँ, फायदा माना जाता है।
तो यहाँ जो होल्डिंग लिमिट थी वो 36 महीने थी, जिसे घटा के 24 महीने कर दिया गया।
ओके,
यहाँ पे 36 से 24 कर दिया गया, 2 साल मत, हाँ, तो long term capital gains में का कैलकुलेशन 24 महीने के बेस पर होगा।
यानी 24 महीने के बाद आप बेचेंगे तो आपको long term capital gain tax. ठीक है,
यहां सबसे ज्यादा चौंकाने वाला फैसला हुआ।
हाँ
यहां लिमिट तो 20 से प्रॉपर्टी के सेल पर कैपिटल गेन्स तो घटा दिया सरकार ने, 20% से घटा के 12.5% कर दिया, लेकिन इंडेक्सेशन उड़ा दिया इंडेक्सेशन, और बहुत बड़ा इंडेक्सेशन उड़ा दिया।
हाँ, इंडेक्सेशन हटा दिया, इंडेक्सेशन, और वो बड़ा फायदा होता था।
इंडेक्सेशन का हटाने के पीछे शायद कोशिश ये रही होगी कि बहुत सारे लोग इंडेक्सेशन के नाम पर प्रॉपर्टी खरीदते हैं और बेचते हैं और कीमतों का फायदा उठाते हैं। इसलिए आज हमने स्टॉक मार्केट में देखा कि यह फैसला रियलिटी सेक्टर के लिए अच्छा था, पर ये जो इंडेक्सेशन का फैसला था खत्म करने का, ये
सर एक बार अपने दर्शकों को फिर से बता देते हैं सरल शब्दों में इंडेक्सेशन का मतलब क्या होता है। मान लीजिए आपने 2020 में कोई प्रॉपर्टी खरीदी और आज 2024 में बेची, तो 4 साल का जो long term capital gain tax आएगा उसमें 4 साल की वो इंडेक्सेशन जो कैलकुलेशन होगी, जितनी महंगाई बढ़ी, सरकार का एक फॉर्मूला है, उस फॉर्मूला के तहत आपकी कॉस्ट, आपके बेनिफिट में वो इंडेक्सेशन का जो पैसा वो कम हो जाएगा।
जितनी महंगाई बढ़ी और जितनी कीमत बढ़ी है, जितनी, हाँ, इन्फ्लेशन के हाँ फार्मूला, इंडेक्सेशन के फार्मूले हैं, हाँ, उस जितनी आपकी कमाई होगी उस पर ही कैपिटल गेन्स लगाया जाता है।
हाँ,
तो जैसे मान लीजिए अगर प्रॉपर्टी 1 लाख रुपए की है और प्रॉपर्टी की कीमत 4 लाख रुपए हो गई, तो जिसकी जितनी प्राइस आपको बढ़ी हुई मिली, जितना बेनिफिट है उसको इंडेक्स करके उस पर कैपिटल गेन्स लगाया।
कैपिटल गेन टैक्स लगा जाएगा। हाँ, तो वो पूरे 3 लाख पे नहीं लगेगा, वो 2 लाख पे, 1.5 लाख पे, हाँ 2.5 लाख पे ऐसा लगेगा।
हाँ, जितना फायदा आपको हुआ, जितना फायदा हुआ उसके ऊपर आता है।
हाँ
अब यहां से अभी ये स्पष्ट नहीं है, देखिए ये हिस्सा खाली है, यहां अभी हमारे पास नोटिफिकेशन नहीं आया।
हाँ,
मैं फाइनेंस बिल भी पढ़ने की कोशिश कर रहा था, नोटिफिकेशन के आधार पर पता चलेगा कि इंडेक्सेशन खत्म करने की प्रॉपर्टी पर व्यवस्था क्या है। क्या कोई कट ऑफ डेट रखी जाएगी, प्रॉपर्टीज की कोई वैल्यू तय की जाएगी, पुरानी प्रॉपर्टीज जो बहुत पुरानी प्रॉपर्टीज हैं, पेरेंटल प्रॉपर्टीज हैं, उनके बारे में क्या नियम होंगे, इस पर वित्त मंत्रालय के फैसले का इंतजार रहेगा। तो यह हो गया, पर यह एरिया अभी डार्क है, इसमें हमें
ये एरिया डार्क है और अभी इसमें भी
इस पे क्लैरिफिकेशंस मिलेंगे वित्त मंत्रालय से, तो हमें समझ में आएगा।
हम ये कह रहे थे कि अलग अलग असेट क्लास को मर्ज करके एक असेट क्लास पे एक कैपिटल गेन टैक्स लगा दिया गया, लेकिन उसमें भी अलग अलग नियम है। इंडेक्सेशन के नियम गोल्ड के लिए अलग है, प्रॉपर्टी के लिए अलग है।
इंडेक्सेशन के गोल्ड के लिए है, प्रॉपर्टी के लिए नहीं है।
हाँ
और बाकी अगर आप ओवरऑल देखें तो हेडलाइन के तौर पर कैपिटल गेन की दर सामान्य निवेशों के लिए 10 से 12%, 12.5% हो गई और बाकी जगह कम हो गई है।
हाँ
अब आइए हम एक और चीज पर आते हैं, इसके पीछे छिपी हुई चीजों पर आते हैं।
जी बताइए
एक और टैक्स में बड़ा बदलाव हुआ। हम सारे लोग जानते हैं टीडीएस नाम की एक व्यवस्था होती है जिसमें टैक्स का सोर्स पे डिडक्शन होता है at source.
जी। Tax deduction at source,
तमाम सेवाएं जो आप खरीदते हैं, लेते हैं, पेमेंट करते हैं और उन पर टैक्स डिडक्शन सोर्स होता है।
टीडीएस की दरों में महत्वपूर्ण बदलाव किया गया, उल्लेखनीय बदलाव किया गया जो फिनांस बिल में दिखाई दे रहा है, फिनांस बिल में दिखता है। टीडीएस की दरों को आमतौर पर कम किया गया है, लेकिन प्रॉपर्टी में जो मल्टीपल सेल वाली प्रॉपर्टीज हैं उनके ऊपर 50 लाख से ऊपर की प्रॉपर्टी की सेल पर टीडीएस लगाया गया है।
ओके,
तो टीडीएस की दरें कॉम्प्लिकेटेड हैं, लेकिन हम मोटे तौर पर समझ सकते हैं कि जो म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, जो वित्तीय सेवाएं देते हैं, उनके लिए टीडीएस की दरों में कमी की गई।
जैसे अगर कोई स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करता है, उसको जो डिविडेंड आता है वो 10% टीडीएस करके उसके पास आता है,
हाँ, तो टीडीएस की जो दरें हैं उनमें ठीक ठाक कमी की गई।
वो कितनी हो गई सर?
उसका एक पूरी लिस्ट है, वो लिस्ट अभी हम लोग इसको मतलब 0.5%, 1% सब में कमी की गई है, सारे टीडीएस के स्लैब्स में कमी की गई।
हाँ, फिर भी मोटा मोटा कुछ। ओके, तो ये फायदा है, टीडीएस में फायदा हुआ है, ठीक है।
हाँ, ये फायदा है, ये टैक्स
अब मुझे ये बताइए, हम बात कर चुके हैं टैक्स की, हम बात कर चुके हैं स्टॉक मार्केट की, यहां पर सरकार ने जॉब्स बढ़ाने के लिए आपके हिसाब से, क्योंकि ये बताया जा रहा है कुर्सी बचाओ बजट विपक्ष ने इसको कहा है, लेकिन जॉब्स के लिए सरकार ने इंटर्नशिप की व्यवस्था की है, सरकार ने एंजल टैक्स हटाया है, तो इन सब चीज़ों से क्या जो जॉब ओरिएंटेड जो एमएसएमईज को सरकार ने क्रेडिट गारंटी दी है, इससे जॉब्स क्या बढ़ रही? सर मैं आपको रोकूंगा, कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, वहां जाना पड़ेगा।
जॉब्स।
बहुत से जो नए स्कीम पहले गवर्नमेंट दी थी और जो रेलवे लाइन नए दिए थे वो भी इसमें नहीं है। तो रेलवे बजट भी इतना कमजोर बनाया है, शायद उसी लिए तो वो फाइनेंस डिपार्टमेंट में मर्ज करके उसको ऑर्फन कर।
देखिए, आप सुन रहे थे मल्लिकार्जुन खड़गे को, जो कि बता रहे थे यहाँ पर कि जो रेलवे बजट है उसको भी इससे अलग कर दिया गया, और वो इस पर कुछ ना ऐसा बोल रहे थे जो जैसा लगता है विपक्ष को पसंद नहीं आया। अभी आगे और उनकी बात सुनेंगे और आपके सामने रखेंगे। विपक्ष ने इसको कुर्सी बचाओ बजट का नाम दिया है। विपक्ष कह रहा है कि ये केवल अपने गठबंधन के सहयोगियों को खुश करने के लिए कहा गया है। विपक्ष ये कह रहा है कि ये केवल अपने गठबंधन के सहयोगियों को, आंध्र को, बिहार को ज़्यादा पैसे देकर जो वो स्पेशल स्टेटस की मांग कर रहे थे, स्पेशल पैकेज की मांग कर रहे थे, उस मांग को कहीं ना कहीं एड्रेस किया गया है। लेकिन क्या इस बजट से लोगों को जॉब्स मिलेंगी? मैं जो जॉब्स की बात कर रहा था सर, जॉब्स को लेकर फोकस दिखता है इस बजट में।
हाँ, बजट में अगर आप ध्यान से देखें सुर्खियों की दृष्टि से तो 2 लाख करोड़ की का एक पैकेज डिक्लेयर किया गया 5 स्कीमों का। 5 स्कीमें हैं जो पूरी तरह रोजगारों पर फोकस हैं। उसमें 3 स्कीमें ऐसी हैं जिनमें कंपनियों को नए लोगों को रोजगार देने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा और उसके लिए तरह तरीके की सब्सिडी और सहायता का प्रावधान है और बाकी पैसा स्किल डेवलपमेंट के लिए, कौशल विकास के लिए रखा गया है। पहली बार ऐसा हुआ जब बजट में इस लेवल का कोई पैकेज कॉर्पोरेट्स को, कंपनियों को रोजगार देने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए लाया गया। इसका मतलब यह था कि रोजगारों का जो राजनीतिक असर हमें दिखाई दिया चुनावों में, उसे महसूस किया बजट ने। कल इकोनॉमिक सर्वे ने भी ये बात बहुत स्पष्ट रूप से कही थी और महाराष्ट्र में देखिए रोजगार भत्ते जैसी व्यवस्थाएं शुरू भी हो गई। इन स्कीमों में एक महत्वपूर्ण बात है जो समझना जरूरी है, इन स्कीमों के जरिए सर
सर नीतीश कुमार कुछ कह रहे हैं, सुनना पड़ेगा। नीतीश कुमार क्या कह रहे हैं सुनते हैं।
या विशेष अधिकार के लिए मदद दीजिए, यहाँ के लिए जो जरूरत है बिहार के लिए, क्योंकि बिहार को भी आगे बढ़ना है। तो बहुत कुछ किया है, आप जानते ही कैसे अब बुरा हाल था पहले का। और जब हम लोग 5 से शुरू किए हैं, नवंबर 5 में, तो जो इतना काम करते हुए अब जहाँ देखिए ना कितना जगह पर जाने का रास्ता बना है, कितना ज़्यादा स्कूल बना है, कितना एक एक नए नए चीज़ों का निर्माण हुआ है। अब पटना का ही देखिए ना, शाम के बाद कोई बाहर निकलने के लिए जाता था कहीं भी?
तो सर आज जो घोषणा हुआ उससे आप खुश हैं ना?
एक एक सुनिए ना, सब कुछ किया गया। तो हम लोगों ने शुरू से कह दिया था ये या बिहार को विशेष तौर पर मदद करिए इसके लिए। अब उसी में उन लोगों ने कई चीजों का मदद करने का घोषणा कर दिया है। तो उससे क्या हम लोग कहना था कि भाई असल चीज है कि हम लोगों को जो हम लोग इतना काम कर रहे हैं तो उसमें अगर केंद्र से बहुत सारे चीजों में और ज्यादा अतिरिक्त मदद मिलेगा तो फायदा होगा।
तो आप संतुष्ट हैं?
ये तो हो ही रहा है, इसलिए बिना मतलब का लोग।
तो सर एक चीज बताइए, विशेष राज्य का दर्जा जो मांग रहे थे,
चीज हम पूछना चाह रहे हैं, एक से विशेष राज्य का दर्जा का मांग अब खत्म होगा या आगे कंटिन्यू करेगा?
नहीं, हम लोग विशेष राज्य का दर्जा कह रहे थे, और अगर विशेष राज्य का दर्जा बहुत लोगों का था कि पहले से बंद कर दिया गया है, इसलिए तो उसके चलते एक सहायता के लिए बिहार के विकास के लिए मदद होना चाहिए, मदद होना चाहिए बिहार को, तो वो तो करना शुरू कर दिए ना।
जी।
आप खुश हैं?
अरे हाँ भाई, हम तो ये दोनों चीज कह ही दिए थे कि तो एक चीज का तो शुरू हो गया।
अरे यार आप जो है ना तो फ्रेम खराब कर दिया।
तो नीतीश कुमार मुस्कुराते हुए आपको दिख रहे हैं और बिहार के लिए जो पैकेज का ऐलान किया गया है, 58,900 करोड़ के पैकेज का ऐलान, जिसमें कई अलग अलग तरह की परियोजनाएं हैं। और हमारे साथ रूपेश जुड़ रहे हैं इस वक्त सीधे पटना से। रूपेश, झोली खोल दी है सरकार ने बिहार के लिए, जो मांग भी की गई थी, लेकिन स्पेशल स्टेटस को लेकर ये मांग अभी भी बनी हुई है।
जी देखिए, बिल्कुल बजट के बाद जैसे ही सत्र शुरू हुआ यहाँ बिहार विधानसभा का, जब अंदर नीतीश कुमार पहुंचे तो बहुत मुस्कुरा रहे थे, अंदर भी मुस्कुरा रहे थे और उनके सामने ही संसदीय कार्य मंत्री विजय चौधरी ने बजट जो है वो बिहार सेंट्रिक है, इसके लिए केंद्र सरकार और प्रधानमंत्री मोदी को धन्यवाद का एक प्रस्ताव पेश किया बिहार विधानसभा के सदन में और उस प्रस्ताव को बाजाबता पास भी किया गया। यानी कि बिहार विधानसभा से बजट में जो बिहार के लिए बजटीय प्रावधान किया गया उसके लिए धन्यवाद प्रस्ताव पारित हुआ। अब से थोड़ी देर पहले यहाँ बारिश भी हो रही थी और उसी तरीके से बजट में बिहार के लिए बारिश हुई है। 26,000 करोड़ रुपए एक्सप्रेसवे के लिए, फिर 11,500 करोड़ रुपये पावर ग्रिड के लिए, नालंदा के लिए, बोध गया के लिए, राजगीर के लिए, जो दो दो गंगा के ऊपर नए पुल बनाए जाने हैं उनके लिए, यानी कि जो कल बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिले इसको लेकर के यहाँ पर भी एक प्रस्ताव बनाने की कोशिश हो रही थी। हालांकि वहाँ पर सवाल किया गया संसद में, इसके पहले जब सर्वदलीय बैठक हुई तो वहाँ जेडीयू सांसद जो संजय झा हैं उन्होंने ये प्रस्ताव रखा कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए, लेकिन जब उस मांग को खारिज कर दिया गया उसके बाद से विपक्ष हमलावर हो गई सत्ताधारी पार्टियों के खिलाफ कि दो डबल इंजन की सरकार है, लेकिन डबल इंजन की सरकार में भी जेडीयू की मांग को खारिज कर दिया गया, बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला।
जी।
तब भी जब एनडीए की बैठक हुई थी तो नीतीश कुमार ने कहा था कि इंतजार करिए, बहुत कुछ आगे मिलने वाला है, और वही हुआ।
जी
कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को ये जरूर कुछ ये इल्म था कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा अगर नहीं मिलेगा तो विशेष पैकेज, विशेष सहायता।
जी
और आज सदन के अंदर भी विजय चौधरी ने नीतीश कुमार की उपस्थिति में कहा कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिले, विशेष सहायता मिले या विशेष पैकेज मिले, यह तीनों एक ही तरह की बातें हैं।
जी रुपेश जी
तो आज बजट में विशेष पैकेज की तरह जिस 58,000 करोड़ रुपये का जो बजटीय प्रावधान किया गया है वो नीतीश कुमार के चेहरे पर एक मुस्कान लाने के लिए काफ़ी है कि नीतीश कुमार लंबे समय से बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने की बात कर रहे हैं, और आज अगर वो कह रहे हैं कि विशेष दर्जा या विशेष पैकेज या विशेष सहायता तीनों एक ही तरह का प्रावधान है, तो उसी तरह से कुछ प्रावधान किया गया है।
जी जी।
और सत्ताधारी पार्टियां ये कह रही हैं कि बिहार को विशेष राज्य के दर्जे जैसे ही एक सहायता आज मिल गया है बजट में, और उससे बेहद खुश हैं।
तो इस बजट से रुपेश कुल मिलाकर बिहार में बाहर है और केवल बिहार ही नहीं आंध्र प्रदेश भी इस कैटेगरी में आता है और इसीलिए शायद इसे गठबंधन का बजट कहा जा रहा है।
हालांकि सुबह में जो
और ऐसा क्यों कहा जा रहा है ये समझना भी दर्शकों के लिए जरूरी है। क्यों इन दो राज्यों पर विशेष फोकस खास तौर पर नजर आया, इसको आपको सबसे पहले समझा देते हैं कि बिहार को क्या मिला है, इसे समझिए। बिहार की बात करें तो कुल 58,900 करोड़ रुपए की मदद की गई है बिहार की। अगर हम बात करें, निधि मैं चाहूंगी आप बिहार का जिक्र करें, मैं आंध्र प्रदेश की जानकारी साझा।
जी हां, कुल 58,900 करोड़ रुपए की मदद का ऐलान। हवाई अड्डे, मेडिकल कॉलेज, खेल से जुड़े ढांचे और पीरपैंती में 2400 मेगावाट बिजली संयंत्र, इनके लिए एलोकेशन दिया गया है। सड़क विकास के लिए 26,000 करोड़, 3 नए एक्सप्रेसवे बनाने को मंजूरी दी गई है। पटना, पूर्णिया, वैशाली, बोधगया, बक्सर, भागलपुर, इन सब को लेकर एलोकेशन है। प्रतिमा, गंगा नदी पर 2 नए पुल बनाने का ऐलान, विष्णुपद मंदिर, महाबोधि मंदिर का विकास, राजगीर का विकास, नालंदा टूरिस्ट सेंटर का विकास, इसी को लेकर आगे बढ़ेगा।
इसके अलावा भी कुछ जो घोषणाएं हैं,
और बाढ़ से निपटने के लिए, क्योंकि बाढ़ बहुत ज्यादा प्रभावित रहा बिहार राज्य, 11,500 करोड़ गया विकास के लिए, अमृतसर कोलकाता कॉरिडोर, ये तमाम बातें जो कि बिहार पर फोकस रहेंगी, इसको लेकर बड़ा एलोकेशन है बजट में।
और इसे गठबंधन का बजट इसलिए भी कहा जा रहा है क्योंकि आंध्र प्रदेश को लेकर भी कई सारे ऐलान किए गए जिसकी डिटेल्स अब आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। पुनर्गठन अधिनियम के तहत राज्य के विकास का जिक्र इस बजट में किया गया है। पोलावरम सिंचाई परियोजना के लिए मदद की बात इसमें कही गई है।
कुल 15,000 करोड़ रुपए की मदद का ऐलान किया गया है। पानी, बिजली, रेलवे, सड़क के लिए विशेष काम किए जाने की बात कही है। पिछड़े इलाकों के लिए भी रकम दी जाएगी, यानी और कुछ रकम का ऐलान भी आने वाले दिनों में किया जा सकता है। इस पर भी खास तौर पर फोकस रहा है। गौरव।
बिल्कुल बिल्कुल प्रतिमा, तो देखिए गठबंधन का बजट कैसे है ये आप समझिए, और लगातार इसको लेकर बात हो रही है कि सबसे ज्यादा फायदा अगर किन्हीं दो राज्यों को हुआ है तो वो बिहार और आंध्र हैं। सर आप पॉलिटिक्स भी समझते हैं, मजबूरी थी सरकार की गठबंधन के वो स्पेशल पैकेज और स्पेशल स्टेटस मांग रहे थे, लेकिन इससे आगे इंफ्रास्ट्रक्चर में आपको क्या लगता है क्या फायदा यहाँ इस बजट में दिखता है?
देखिए, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर खर्च में देखा जाए तो दो हिस्से देखते हैं बजट के गौरव।
हाँ।
एक तो मौजूदा स्कीमें जो पिछली अंतरिम बजट से चली आ रही थी उनके लिए जो आवंटन था उसमें कोई बड़ी बढ़ोतरी नहीं की गई, वो अंतरिम बजट के स्तर पर रखा गया। तो सरकार का जो पूंजी खर्च है, कैपेक्स जिसको हम कहते हैं, जिसके बेस पर हम समझते हैं कि सरकार कितना खर्च करने वाली है, उसमें कोई बढ़ोतरी नहीं की गई। लेकिन गठबंधन सरकार में इस बात की अपेक्षा थी कि इन दोनों राज्यों को दिया जाएगा, तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर पर नए एलोकेशन हो रहे हैं वो इन दोनों राज्यों के लिए हो रहे हैं और इन दोनों राज्यों के लिए काफ़ी बड़ा पैकेज है। ऑलमोस्ट 70-75 हज़ार करोड़ रुपए से 1 लाख करोड़ रुपए तक के फंड्स इन राज्यों को मिलने की संभावना है जो स्पष्ट रूप से घोषित किए गए हैं।
जी जी जी।
इसके अलावा जो बाकी स्कीमें हैं, बाकी परियोजना में नियमित रूप से राज्यों को जो पैसा जाता है वो अलग से मिलेगा इनके लिए। तो इन आने वाले समय में चुनाव की दृष्टि से, और एक तो बिहार का चुनाव और दूसरा आंध्र प्रदेश का को किया गया कमिटमेंट, कम से कम अब स्पेशल पैकेज की मांग तो शायद इनकी तरफ से नहीं की जानी चाहिए।
अच्छा, आपको लिस्ट भी बता रहे थे मुझे कि टीडीएस की कुछ लिस्ट आई आपके पास,
हाँ, टीडीएस पे वापस लौटते हैं। टीडीएस की सूचना आई है, टीडीएस की दरों में कमी हुई है और कई महत्वपूर्ण चीजों पर टीडीएस की दरों में कमी हुई है, जानना जरूरी है क्योंकि इसका बड़ा असर उस पर है।
देखिए आप लिखिए। हाँ जी,
टीडीएस में कई चीजें हैं जिन पर टीडीएस की दर में कमी आई हुई है। जैसे कि आप इंश्योरेंस प्रीमियम पेमेंट करते हैं उस पर 5% से घटाकर 2% टीडीएस कर दिया गया।
बड़ा ना बड़ा है इंश्योरेंस प्रीमियम पर कितने हजार, कोई लिमिट है अमाउंट की?
हाँ, इंश्योरेंस पे कर दिया, इंश्योरेंस प्रीमियम पर 5% से 2% तक की नहीं, कुछ है, 2% इसकी फ्लैट रेट थी।
नहीं, अगर 2000 है, 20,000 है, 2 लाख है। अच्छा,
इसके अलावा अगर आप लाइफ कोई इंश्योरेंस कमीशन पे करते हैं जो एजेंट पे करता है उस पर भी कमी होगी, ब्रोकरेज के कमीशन पर भी कमी होगी।
हाँ,
कई सारे लोग जो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली अपना पेमेंट्स करते हैं उस पर टीडीएस में कमी की गई है, और रेंट पे भी रेंट पर भी टीडीएस की दरों में कमी की गई।
तो ये कह सकते हैं कि बीमा सस्ता होगा।
सस्ता होना चाहिए, उम्मीद ही कर सकते हैं आप, लेकिन इससे ज़्यादा फायदा यह है कि इस पूरी प्रक्रिया की कोशिश ये दिखती है कि जो वित्तीय सेवाएं, वित्तीय उत्पाद हैं, उनकी लागत थोड़ी सी कम की जाए और उन पर टीडीएस में कमी की जाए।
हाँ हाँ, मतलब बीमा अगर आप खरीद रहे हैं तो उसमें टीडीएस कम होगा, बीमा का कमीशन है।
तो बीमा है, बीमा का कमीशन है, ब्रोकरेज है अगर आप स्टॉक्स खरीद रहे हैं, वो रेंट पेमेंट है अगर कोई परिवार दे रहा है, और आप हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली को कोई फंड्स दिए जाते हैं उन पर भी उनके लिए।
हाँ हाँ हाँ, जो HUF है वो अगर जो फंड जाते हैं,
तो इस पर ये सब में 5% से लगभग 2% कर दिया।
ये बड़ा बताया आपने, ये मेरे ख्याल से कोई नहीं बता रहा जो अंशुमन जी आपको बता रहे हैं। ध्यान रखिएगा कि टीडीएस आपको सुनने में बहुत टेक्निकल लग रहा हो, लेकिन आप कई सारी चीज़ों पर देते हैं और उनमें कई चीज़ों में टीडीएस में कमी की गई है जिससे वो चीज़ें सस्ती होंगी।
टीडीएस में कमी।
आप सर जॉब्स पे जो आप बता रहे थे,
देखिए, जॉब्स में सरकार ने का जो नया फोकस था वो ये था कि अगर आप इसे हम इस कॉन्टेक्स्ट में देखें कि इकोनॉमिक सर्वे कह रहा था कि प्राइवेट सेक्टर ने इन्वेस्टमेंट नहीं किया इसलिए जॉब्स नहीं आए। सरकार ने बात परोक्ष रूप से स्वीकार की, वित्त मंत्री कहती भी रही हैं।
सरकार ये कह रही है कि नॉन फार्मिंग सेक्टर में 78 लाख जॉब हमें हर साल चाहिए।
78 लाख जॉब नॉन फॉर्म सेक्टर में चाहिए, एग्रीकल्चर से बाहर, यानी इंडस्ट्री में और सर्विसेज में, यही दो सेक्टर बचते हैं एग्रीकल्चर के बाहर, मैन्युफैक्चरिंग हो, स्मॉल इंडस्ट्रीज हो।
हाँ हाँ, तो वो रोड मैप दिखता है आपको?
तो कहा यह गया बजट में कि 2 लाख करोड़ रुपए खर्च करके 4 करोड़ रोजगारों को टारगेट किया जाएगा। तो 4 करोड़ रोजगारों का जो वादा था उसे कहीं ना कहीं वो नंबर भी इस चर्चा में आ गया।
हाँ,
कोशिशें की गई कि कॉर्पोरेट्स को सहायता दी जाए, कंपनियों को खासतौर पर इस बात के लिए फॉर्मल सेक्टर में ये सहायता दी जाए कि अगर वो न्यू एम्प्लॉयज को भर्ती करते हैं तो उन्हें मिलने वाली जो सुविधाएं हैं या उन्हें मिलने वाला जो वेतन है, उनके ईपीएफ में कंट्रीब्यूशन है, उनका एक हिस्सा सरकार फिनांस करेगी।
अभी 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 प्रधानमंत्री कह गए पहली सैलरी हम देंगे, लेकिन वो ईपीएफओ में जाएगी।
हाँ, पहली सैलरी ईपीएफओ में जाएगी।
हाँ,
अब ये स्कीम, इस तरीके की स्कीम इससे पहले कोविड के दौरान भी आई थी, इसी तरीके की मदद करने की कोशिश की गई थी। 3 स्कीमें हैं, एक डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर की है, एक ईपीएफओ में कंट्रीब्यूशन की और एक एडिशनल जॉब्स को लेकर।
कांग्रेस इसको अपनी अप्रेंटिसशिप जॉब स्कीम से जोड़ रही है और कह रही है वो न्याय स्कीम को कॉपी किया है।
नहीं, ये इस स्कीम को भीतर जाएं तो इसके डिटेल्स में बहुत सारी महत्वपूर्ण चीजें दिखती हैं, जिससे लगता है कि स्कीम लागू कैसे होगी।
हाँ,
स्कीम में शर्तें बहुत ज़्यादा हैं। जैसे मान लीजिए कोई एम्प्लॉय जो पहली वाली स्कीम में आता है जिसमें एक महीने की तनख्वाह देने की बात कही जा रही है, अगर वो एम्प्लॉय एक साल के भीतर नौकरी छोड़ देता तो कंपनी को पैसा वापस करना पड़ेगा।
ओके।
इसके अलावा 3-4 किश्तों में भुगतान होगा। तो जो डेविल इन डिटेल्स वाली स्थिति है, घोषणा बड़ी है, नए तरीके की पहल है जिसमें कंपनियों को पैसा दिया जा रहा है, पर इनके हाँ, लेकिन अगर आप बजट भाषण के भीतर जाकर देखें तो इसके साथ किंतु परंतु और इतनी शर्तें लगी हैं कि हमें ये देखना होगा कि अगले 3 महीने 4 महीने में कितनी कंपनियों ने इस स्कीम को ऑप्ट किया है, क्योंकि स्कीम तो कंपनी को ऑप्ट करनी है, पर्सन को नहीं करनी।
मतलब हेडलाइन सुनने में बहुत अच्छी है लेकिन डिटेल से पढ़ेंगे। हाँ, हम्म हम्म हम्म
कंपनी को ज्वाइन करना है सरकार की इस स्कीम में और अपने नए एम्प्लॉयज को देना है।
अच्छा, एक चीज और इस बजट के बाद सरकार पे आरोप लग रहा है कि ये बचत वाला बजट नहीं है, सरकार बचत पे बिल्कुल फोकस नहीं कर रही है। आप बचत करें ना करें सरकार को इससे कोई मतलब नहीं है, ये कह सकते हैं।
ये बात स्पष्ट है और ये पहले दिन से स्पष्ट है, क्योंकि इन बचत को प्रोत्साहन देने के लिए सरकार अपनी तरफ से जो टैक्स की रियायतें देती थी उन्हें खत्म कर दिया गया और अब इसके बाद बचत आपको स्वयं करनी होगी। अगर आप बचतों की दृष्टि से बजट में कुछ किए गए उपाय देखें तो बचत से निवेश की तरफ घूम रहे हैं।
हम्म
कोशिश की जा रही है कि निवेश की व्यवस्था को थोड़ा मदद की जाए। और वहां मैं एक बात और कहना चाहूंगा अंतिम तौर पर कि निवेश को लेकर long term capital gains, short term capital gains और एसटीटी, ये 3 महत्वपूर्ण टैक्सेस हैं जो निवेश पर लगते हैं।
हम्म
सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स लगता है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेंस लगता है और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेंस लगता है। यही आपके निवेश पर लगने वाले प्रमुख हैं। इनमें जिस तरीके के फेरबदल किए गए हैं उनका जो बड़ा पिक्चर तस्वीर निकलती है गौरव, वो ये है कि सरकार इस कोशिश में है कि जहां जहां स्पेकुलेटिव एक्टिविटीज हो रही हैं, जहां जहां सट्टेबाजी वाली गतिविधियां हो रही हैं, उन्हें रोका।
हम्म हम्म जैसे एफएंडो जो, हाँ, हम्म
जैसे एफएंडो एसटीटी बढ़ा दिया गया, प्रॉपर्टी को बार बार खरीदने बेचने पे जो कैपिटल गेन्स के फायदे होते हैं शायद उनको रोकने के लिए इंडेक्सेशन पे सख्ती की गई। गोल्ड की होल्डिंग की सीमा कम कर दी गई, पर टैक्स कम कर दिया गया। तो ये कोशिश की गई है कि जहां स्पेकुलेटिव एक्टिविटीज हो रही हैं उन्हें रोका जाए, जेन्युइन बायर्स को प्रमोट किया जाए। तो इस तो इस दृष्टि से
ये बड़ी चीज आप कह रहे हैं। और ये भी कहा है सर, महिलाओं को स्टैम्प ड्यूटी मिलने पर जो उनको इंसेंटिव मिलता है उसको और बढ़ाएंगे, ऐसा राज्यों को कहा।
वो राज्यों को कहा है, क्योंकि वो काम से केंद्र सरकार नहीं कर सकती, वो राज्य सरकार के अधिकार का विषय है।
हाँ
स्टाम्प ड्यूटीज हमेशा राज्य सरकारें लगाती हैं।
हाँ,
तो वित्त मंत्री ने कहा कि राज्य सरकारों को कहा जाएगा कि वो महिलाओं को प्रॉपर्टी खरीद पर स्टाम्प ड्यूटी घटाए।
अब ये देखना है राज्य कितना मानते हैं, लेकिन क्योंकि हम महिलाओं की बात कर रहे हैं, हमारे साथ यहाँ पर निधि और प्रतिमा है, उनके पास चलते हैं।
एक और लास्ट बात मैं कह दूं जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, वित्त मंत्री ने इसमें यह भी घोषणा की है कि जीएसटी के ढांचे में बदलाव किया जा रहा है।
अच्छा बोलिए जी। हाँ, उन्होंने कहा है।
इस बात के संकेत हैं, हमें इस बात के संकेत हैं कि जो जीएसटी का नया स्ट्रक्चर आने वाला है, जो रेशनलाइज स्ट्रक्चर आने वाला है, वो शायद अगले साल से प्रभावी होगा और उसमें कई सारे उत्पादों को 28% से 18% में लाया जाएगा और 12% की स्लैब खत्म करके 15% की स्लैब लाई जाएगी।
हाँ,
तो हो सकता है वित्त मंत्री ये मान रहे हो कि उपभोक्ताओं को मदद करने के लिए, हाँ 15, क्योंकि 15 रेवेन्यू न्यूट्रल रेट है, वहां से राज्य सरकारों को नुकसान खत्म होने की संभावना होती है।
तो 12 और 18 दोनों खत्म कर देंगे और 15 लाएंगे। ओके ओके।
तो ऐसा माना जा रहा है कि कुछ बड़ी चीजें जीएसटी के उस ढांचे में बदलाव से हो सकती है।
और वित्त मंत्री ने एक बात और कही, इनकम टैक्स एक्ट 1961 को रिव्यू करेंगे।
वो हम लोगों ने बजट से पहले चर्चा में भी कहा था कि नया इनकम टैक्स एक्ट आने वाला है और इसलिए इनकम टैक्स एक्ट में कोई बड़े बदलाव फिलहाल अभी नहीं किए जाएंगे, नए एक्ट की तैयारी चल रही है।
हाँ ठीक ठीक है, अब चलते हैं निधि और प्रतिमा के पास। निधि और प्रतिमा, ओवर टू you.
बिल्कुल गौरव, बड़ी बात बताई अंशुमन जी ने और खासतौर पर महिलाओं के लिए भी घोषणाएं हैं इस बजट में, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर जीएसटी में बदलाव करने तक वो कई बड़ी बातें कही गई हैं। सवाल ये है कि इंप्लीमेंट ग्राउंड जीरो पर कैसे होता है इस बजट का। अब बात करते हैं महिलाओं के रिएक्शन की। घोषणाएं हुई हैं बजट में, ऐसे में बजट को लेकर भोपाल की महिलाओं का क्या कहना है, उनकी क्या राय है, आइए सुनते हैं।
आखिरकार मोदी सरकार ने अपना बजट पेश किया है। महिलाओं के लिए भी इस बजट में काफ़ी कुछ रखा गया है। महिलाएं हमारे साथ हैं, उनसे ही समझ लेते हैं, जान लेते हैं आखिरकार उन्हें बजट कितना अच्छा लगा। कितना अच्छा बजट आपका?
बजट में जैसे टैक्स का उन्होंने प्रावधान रखा है, टैक्स में कमी किया है और 3 लाख तक के लोगों के जो टैक्स उसमें कुछ भी देना नहीं पड़ेगा, 3 से 7 लाख का देना पड़ेगा। लेकिन जो हम लोगों को चाहिए था वो इस बजट में हमें नहीं मिला, क्योंकि हमें चाहिए था थोड़ी सी महंगाई में काबू हो, महंगाई में नियंत्रित हो, लेकिन वही उसमें उन्होंने कुछ भी नहीं बोला हमें। और बच्चों के उसमें पढ़ाई के लिए उन्होंने बोला है कि बच्चे जो इंटर्नशिप में मिलेगा उनको पैसे और युवाओं को नौकरी मिलेगी। और ये तो ठीक है, युवाओं के लिए जो किया उन्होंने सही किया है, लेकिन हमारे घर गृहस्थी वाले जो हमें चाहिए था वो हमें हमारे बजट में नहीं मिल पाया।
3 लाख करोड़ रुपए महिलाओं के लिए इस बजट में रखे गए हैं। ये तो अपने आप में बड़ा बजट है। उन महिलाओं की भागीदारी ज़्यादा हो, उसके लिए भी सरकार प्रयास करेगी।
जी सर, परंतु इन लोगों ने महंगाई कम नहीं करी है, अनाज के दाम भी नहीं कम हुए हैं, तो उसमें थोड़ा कम होता तो बचत होती।
अब फ़ोन और इससे थोड़ी बचत कम होगी।
फ़ोन और चार्जर के दाम ज़रूर कम हुए हैं। सबसे ज़्यादा लोग आजकल हम देखते हैं कि हर वर्ग उसे खरीदता भी है।
हाँ, लेकिन जो चार्जर के लिए दाम कम हुए, फ़ोन के कम हुए, सोलर पैनल के कम हुए, उसको यूज़ करने वाले लोग लिमिटेड है। महिलाओं के ऊपर फोकस किया है, लेकिन वर्किंग वुमन के ऊपर फोकस किया है। हम जैसी जो हम घरेलू महिला हैं या हम घरेलू हम कुछ काम करते हैं, घर बैठे काम करते हैं, हमें कुछ राहत नहीं महसूस हो रही है। हमारी वैसे ही अभी भी तार के ऊपर चलने वाली कसरत चालू ही रहेगी। सो अगले बजट में अपेक्षा करते हैं कि निर्मला मैडम हमारे किचन की तरफ भी ज़रा ध्यान देंगी।
तो महिलाओं का क्या कहना है इस पूरे बजट को लेकर, आपने सुना। उनको उम्मीद थी कि महंगाई को लेकर सरकार की तरफ से कोई कदम उठाया जाएगा, तो ऐसे में इस बजट को बहुत खास वो नहीं मान रही थी। लेकिन इस बीच बजट पर केंद्रीय मंत्री राम मोहन नायडू का भी बयान सामने आया है। पीएम ने जो वादा किया वो बजट में पूरा किया। आर्थिक पैकेज मिलने से आंध्र की जनता खुश है, इस बात का जिक्र उन्होंने किया।
राममोहन नायडू हमारे साथ हैं। आप खुश हैं जो आज बजट से मिला है आंध्र प्रदेश को?
बहुत खुश है। पहले तो सबसे पहले देश की बात करना चाहेंगे। देश के लिए खुश है कि इतना अच्छा बजट आज प्रस्तुत हुआ है। देश के नौजवानों के फाउंडेशन के लिए ये बजट था, उनके रोजगार के लिए, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए, एंटरप्रेन्योरशिप के लिए, एजुकेशन के लिए, स्किलिंग के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए, इस तरह के बहुत सारी चीज़ें जो नौजवान आज सोचता है भारत का, उनको बढ़ावा देने के लिए इस बजट में बहुत सारे प्रावधान किए गए हैं। तो उसके लिए मैं बहुत खुश हूँ सबसे पहले। और ऊपर से जब आंध्रा की बात ही है, उसके लिए तो बहुत ही बहुत ही खुश हैं हम। ना केवल तेलुगु देशम पार्टी की बात नहीं, ये पहले सोचना जानना पड़ेगा आपको कि ये बात जो मैं कह रहा हूँ ये सिर्फ तेलुगु देशम पार्टी का नहीं है, बट 5 करोड़ आंध्रा के जो लोग हैं उनकी ये खुशी की बात है कि इस तरह का फोकस आज बजट में मिला है। क्योंकि जब एनडीए अलायंस इलेक्शन चुनाव से पहले ही बना था, नरेंद्र मोदी जी खुद आंध्रा में आए थे, उन्होंने देखा कि किस तरह से जगन मोहन रेड्डी ने पूरा आंध्रा को खराब कर रखा था, करप्ट कर दिया, वहाँ पे जो इंस्टीट्यूशन है उसको बर्बाद कर दिया। तो केंद्र सरकार की और ऊपर से राज्य सरकार की जब चुनाव के बाद जब बनेंगे तो हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि हम सब ठीक जो चीज़ें वो जो खराब होगी तो उनको ठीक करेंगे। तो ये बजट में वही देखने को मिला।
राममोहन नायडू को आपने सुना और हैदराबाद से सीधे हमारे साथ नूर मोहम्मद जुड़ रहे हैं। ऐसा लग रहा है जो लोकसभा चुनाव में झटका मिला वो बजट में उसकी एक झलक देखने को मिली और सबसे ज्यादा फोकस आंध्र प्रदेश और बिहार में रहा। नूर मोहम्मद, अगर आपने जनता से बात की हो तो कैसा लग रहा है आंध्र प्रदेश के लिए ये आम बजट?
देखिए, आंध्र प्रदेश की तारीख में ऐसा जश्न और ऐसा खुशियों का माहौल नहीं देखा गया है। देखिए, जिस तरह से मोदी ने जो ऐलान किया था, जो वादा किया था, वो पूरा करते हुए नजर आ रहा है। आंध्र प्रदेश बाइफर्केशन के बाद आंध्र प्रदेश में जो जो वादे किए गए थे वो वादे मोदी सरकार पूरे करते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए, 15,000 करोड़ का जो पैकेज आंध्र प्रदेश को दिया गया जा रहा है, आंध्र प्रदेश की तारीख पूरी तरह बदल के रख दी जाएंगी। अब जिस तरह से आंध्र प्रदेश का जो जो ख्वाब देखा था वहाँ की जनता ने, आंध्र प्रदेश पूरी तरह अब डेवलपमेंट की दिशा पर जाने वाला है। मगर एक तरफ जनसेना, दूसरी तरफ टीडीपी की पार्टी के जितने भी कार्यकर्ता थे आंध्र प्रदेश के सड़कों पर निकालकर मोदी जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं। और पूरे आंध्र प्रदेश का जो डेवलपमेंट का जो मंजर मोदी ने यहाँ के जनता को जो बताया था वो गैर मामूली है। देखिए, जिस तरह के पोलावरम प्रोजेक्ट को लेकर जिस तरह के राज्य सरकार ने जो वादे जो धोखे दी थी, उसके बाद मोदी ने आकर जो ऐलान किया था वो बहुत बड़ा मुश्किल था, मगर मोदी सरकार ने उसको तमाम जो मुश्किलात थे आंध्र प्रदेश के अंदर उसको हल करते हुए नजर आ रहा है। देखिए, आंध्र प्रदेश के किसी भी जनता से जब मैं बात कर रहा था, जिन लोगों से मैं बार बार इंटरव्यू कर रहा था, उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि मोदी सरकार इतने हज़ार करोड़ देकर आंध्र प्रदेश को डेवलप करेंगे। मगर हर तरह से जश्न का माहौल है, तमाम राजनीतिक पार्टियां मोदी सरकार की तारीफ कर रहे हैं और दूसरी जनसेना और टीडीपी पार्टी ने जो वादे किए थे वो भी शायद अब पूरे होते हुए नजर आ रहे हैं।
जी, तो स्पेशल स्टेटस की मांग भले ही पूरी नहीं हुई है, लेकिन स्पेशल फोकस इस बजट पे आंध्र प्रदेश पर रहा है और उसको लेकर किस तरीके का माहौल ग्राउंड पर है नूर मोहम्मद बता रहे थे। बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। इस बीच आपको बता दें, बजट विकसित भारत का प्रभावी रोड मैप तैयार करता है, रविशंकर प्रसाद की ओर से कहा गया। बीजेपी नेता रविशंकर प्रसाद ने कहा है देश का विकास पीएम के हृदय में है, बजट से देश का तीव्र विकास होगा।
आप क्या उम्मीद करते हैं कि वो तारीफ करेंगे इसकी? जो नरेंद्र मोदी को सदन में बोलने नहीं देते पहले सत्र में नई लोकसभा के, वो उम्मीद करेंगे उनकी तारीफ करेंगे? छोड़ दीजिए। ये बजट विकसित भारत का प्रभावी रोड मैप तैयार करता है। प्रधानमंत्री का अभिनंदन, निर्मला जी का अभिनंदन। आप जाते हैं शब्दों पर, हम जाते हैं सब्सटेंस। बिहार का विकास पीएम के हृदय में है, आंध्र का भी है, देश का भी है। इतना जो श्रिम्प की चिंता की गई, उसके केरला के मछुआरों को फायदा हुआ कि नहीं होगा, आप मुझे बताइए। तो पूरे इसको व्यापक रूप में देखिए, इतना ही मैं कहना चाहूंगा।
तो बजट को लेकर किस तरीके से प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है हम आपको लगातार सुना रहे हैं और इस वक्त आपको तस्वीरों में नजर आ रहे हैं ध्वज आर्या हमारे संवाददाता जो हमें ज्वाइन कर चुके हैं। ध्वज, अलग अलग राज्यों से किस तरीके का रिएक्शन आ रहा है ये जानने की लगातार हम कोशिश कर रहे हैं। जयपुर में आप चूंकि मौजूद हैं तो मैं ये समझना चाहूंगी बजट को लेकर वहां पर लोग क्या सोच रहे हैं, क्योंकि हर वर्ग को साधने की कोशिश सरकार का ऐसा दावा है कि उन्होंने की है, लेकिन लोग क्या सोच रहे हैं?
देखिए, निश्चित तौर पर ये जो बजट आया है तो ये तमाम जो वर्ग हैं उन्हें साधने की कोशिश की गई है। सबसे बड़ी बात ये है मध्यम वर्ग को जो है साधने की बात की जा रही है। कुछ जो है यूथ हैं जयपुर के हमारे साथ में, इनका क्या कहना है, किस तरीके से देखते हैं ये बजट, कितनी उम्मीदों पर खरा उतरा है आपके?
ये मिडिल क्लास के लिए बिल्कुल नहीं है। जैसा कि नाम है आम बजट, लेकिन इसमें कुछ भी आम नहीं था। जबकि हम देखते हैं कि हम लोग मिडिल क्लास हैं और टैक्स पेयर हैं, ऑनेस्ट टैक्स पेयर हैं, जो कि हमारा जो आता है वो सब गवर्नमेंट को पता होता है। उसमें ओल्ड रिजीम के अंदर इन्होंने कोई भी चेंज नहीं किया है। न्यू टैक्स रिजीम के अंदर इन्होंने कुछ चेंजेस किए हैं, बट वो इतने ड्रास्टिकली इम्पैक्ट नहीं कर रहे हैं किसी भी तरीके से एक मिडिल क्लास को। दूसरा, एम्प्लॉयमेंट पे इन्होंने बात की। एम्प्लॉयमेंट पे ये लोग कह रहे हैं कि हम लोग 1 करोड़ लोग को मतलब वो देंगे, इंटर्नशिप कराएंगे एक साल के लिए 5,000 रुपये समथिंग पे कर करके, लेकिन वो मतलब आगे तक के लिए उसका फ्यूचर बनाने की बात नहीं हो रही है, वो केवल एक थोड़ा सा पैसा दे करके उसको खुश करने की बात हो रही है। तीसरी चीज़, इन्होंने MSME के अंदर इन्वेस्टमेंट की बात की है, सपोर्ट करने की बात की है, इंफ्रास्ट्रक्चर को अच्छा बिल्ड करने की बात की है। उन चीज़ों में गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा काम किया है, बट मिडिल क्लास के लिए कोई भी ऐसी राहत नहीं है जो कि लगे कि हाँ ये हमारा बजट है, ये आम बजट है।
थोड़े से नाखुश हैं बजट से। सर, आप क्या कहना चाहेंगे, किस तरीके से देखते हैं इस बजट को, क्योंकि इन्वेस्टमेंट के लिए प्रोत्साहित किया गया, जितना इन्वेस्टमेंट करेंगे उतना ही आपको टैक्स में रिबेट मिलेगी।
एग्री करता हूँ आपकी बात से कि इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत प्रोत्साहित किया गया है बजट में, लेकिन ये बजट के लिए खुश या नाखुश की बात की जाए तो मैं नाखुश हूँ। नाखुश का कारण ये है, आप इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट मिडिल क्लास आदमी कब कर पाएगा इन्वेस्टमेंट? उसे रोटी मिलेगी, कपड़ा मिलेगा या मकान मिलेगा, सारी सैलरी सेविंग्स तो कहाँ कर पाएगा उसके बाद? उसके बाद वो सेविंग करने का चाहेगा तो भी पता पड़ता है बाद में कि बचा ही नहीं कुछ, क्या इन्वेस्टमेंट करेगा वो सारा पैसा। उसके बाद भी गवर्नमेंट चाहती है सारा पैसा ले ले उससे इन्वेस्टमेंट के रूप में भी। आप बताइए किस तरह से वैलिड है ये चीज़?
लेकिन शुरुआत तो की है रोजगार की, 1 करोड़ जो है इंटर्न दिए जाएंगे और उन्हें जो है आगे भी टॉप की जो 500 कंपनियां उनमें जो इंटर्न करने का मौका मिलेगा, रोजगार के अवसर तो वहाँ से भी उपलब्ध होंगे।
रोजा के अफसर आप बता रहे हैं, आप बोल रहे हैं 1 करोड़ जॉब्स देंगे, 1 करोड़ जॉब देंगे, 1 करोड़ जॉब कहाँ दी बताइए आप। दूसरी बात, 5,000 का आप मुनाफा दे रहे हैं, 5,000 का बोल रहे हैं कि एक लॉलीपॉप दे रहे हैं, मेरे शब्दों में मैं बोलना चाहूँ तो 5,000 रुपये से करेगा क्या साल में, महीने भर में? और जो भी देंगे इंटर्नशिप देंगे, इंटर्नशिप में क्या होगा, साल भर या 2 साल सरकार चली जाएगी उसके बाद, और सरकार नहीं भी गई तो 2 साल बाद कंटिन्यू, परमानेंसी कहाँ गई? मैं इसी बस के एक बार ये बोलना चाहूँगा कि ये बजट मिडिल क्लास लोगों के लिए।
ठीक है, काफी नाराज दिख रही है जनता जयपुर की, और न्यू टैक्स रिजीम के तहत जो बदलाव हुए हैं, टैक्स स्लैब में बदलाव हुए हैं, उससे खुश नहीं है जयपुर की जनता। और इस बीच केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान ने भी बजट की तारीफ की है, जमकर तारीफ की है। उनसे बात की संवाददाता आनंद प्रकाश पांडे ने।
मैं बिहारी हूँ, मुझे गर्व है इस बात का कि बिहार का जिस तरीके से ध्यान रखा गया, कई हम लोग लंबे समय से विशेष राज्य के दर्जे की मांग करते थे, बट स्पेशल पैकेज भी आने वाले दिनों में हमारे प्रदेश को एक नई मजबूत स्थिति में लाकर खड़ा करेगा। बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट जो हम लोग का विजन डॉक्यूमेंट रहा है, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास लंबे समय से उसको लेकर हम लोग आगे बढ़ने का काम कर रहे हैं। कहीं ना कहीं इस बजट में उसकी भी झलक हम लोग को देखने को मिलती है। एक मजबूत अर्थव्यवस्था के साथ साथ राज्य के राजस्व को बढ़ाने के लिए टूरिज्म को भी बढ़ावा देने की बात की गई है और बाढ़ की समस्या का समाधान कैसे हो उसका भी जिक्र इसमें किया गया है।
बिहार के जो आपके विरोधी कह रहे हैं कि स्पेशल स्टेटस तो मिला नहीं।
भाई, अगर उनको स्पेशल स्टेटस के अलावा जो पैकेजेस मिले हैं जिससे हम लोग उस हैंड होल्डिंग के माध्यम से बिहार को एक मजबूत स्थिति में ला सकते हैं, अगर उनको ये बातें नहीं दिखती तो उनको उनकी संभवता सोच ही नहीं है एक विकसित बिहार को बनाने को लेकर। ये वो लोग हैं जो सिर्फ और सिर्फ राजनीति करेंगे और ये वो विपक्ष के लोग हैं जो विशेष राज्य के दर्जे की मांग करते हैं और ये भूल जाते हैं कि जब उनकी अपनी सरकार थी, उसी सरकार में मनमोहन सिंह जी के दौरान ही विशेष राज्य के दर्जा किसी राज्य को मिले, इन प्रावधानों को समाप्त किया गया था। आज मैं धन्यवाद दूंगा मेरे प्रधानमंत्री जी का, धन्यवाद दूंगा माननीय वित्त मंत्री जी का कि उन्होंने बिहार के साथ साथ देश के हर एक वर्ग का इस बजट में ध्यान रखने का काम।
विरोधी ये भी कह रहे कि राजनीतिक मजबूरी वाला और सहयोगियों के दबाव वाला बजट।
सहयोगियों के दबाव अगर आप इसको कहेंगे तो मुझे लगता है कि ये सहयोगियों के सुझाव, और ये वही विपक्ष है जो हमेशा इस बात को क्रिटिसाइज करता है कि सरकार सहयोगियों की बात नहीं सुनती। आज जब हमारी बात अगर सुनी तो उसको ये लोग दबाव का ये लोग शब्द देना चाहेंगे। बहरहाल विपक्ष के पास आज इस बजट के ऊपर बोलने के लिए कुछ बचा नहीं है। इनकी बोलती पूरी तरीके से माननीय वित्त मंत्री जी ने बंद कर दी।
तो सुना आपने, सरकार और सरकार के सहयोगी इस बजट की वाहवाही कर रहे हैं, उसकी तारीफ कर रहे हैं, लेकिन विपक्ष की कुछ और ही राय निकलकर सामने आ रही है। बजट पर बोले समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव। बड़े खबर आपको बता दें, यूपी के किसानों के लिए ऐलान नहीं किया गया इस बजट में। दोगुनी आय के वादे का क्या हुआ, ये सवाल भी अखिलेश यादव द्वारा पूछा गया बजट पेश होने के बाद।
अगर हम यूपी का ही देख लें तो निवेश की हालत क्या रही होगी, और जो बातें आंकड़ों के हिसाब से बड़ी बड़ी कही जाती हैं, जो इनके प्रोजेक्ट चल रहे होंगे वो प्रोजेक्ट कोई समय पर पूरा नहीं हुआ है इनका। अब मान लीजिए सरकार बचानी है तो अच्छी बात है कि बिहार को, आंध्र प्रदेश को कुछ विशेष पैकेज या विशेष योजनाओं से जोड़ा गया है, लेकिन उत्तर प्रदेश जैसा प्रदेश जो प्रधानमंत्री देता है, क्या वहां के किसान के लिए कुछ बड़े फैसले हैं? किसान की फसल की पैदावार, उसकी कीमत के लिए क्या कोई इंतजाम है? कहने को तो याद होगा आप सबको कि पिछली बार कहा था कि मंडी और एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए स्ट्रेंथन करने के लिए लाखों करोड़ रुपए हैं। अगर वो इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रेंथन हुआ था तो इसका मतलब किसान की आय दोगुनी होनी चाहिए या किसान की आय बढ़नी चाहिए थी, वो तो नहीं बढ़ी। तो किसान के साथ संकट पैदा किया इन्होंने, बेरोजगारी इन्होंने बढ़ाई है। 10 साल में जो इतनी बेरोजगारी बढ़ गई उसको कैसे कम करें, और वो भी आधी अधूरी नौकरी से। आप 2 साल की, 1 साल की या कुछ ट्रेनिंग करा करके नौकरी या रोजगार का सपना दिखा रहे हैं। देश का नौजवान अपना।
सुना आपने अखिलेश यादव को, विपक्ष के नेताओं को इस बजट में कोई दम नहीं लग रहा है, तो बीजेपी और सहयोगी दल ये कह रहे हैं कि ये बजट देश की जनता के लिए फायदे का बजट है। फिलहाल एक ब्रेक के लिए रुकना होगा, लेकिन ब्रेक के बाद भी बड़ी कवरेज लगातार जारी है।